मोतिहारी में पुलीस टीम पर हमला, महिला सिपाही को भी पीटा, कई पुलीस वाले घायल मोतिहारी, बिहार में कोरोना संक्रमन को लेकर लोगडाउन के बीच अब पुलीस पर भी हमला होने लगा है मोतिहारी में ग्रामिनों ने पुलीस पर हमला किया है खवर्ड के मुताविक, मोतिहारी के पकड़ी दयाल के सिसानी में पुलीस की गस्तीदल पर ग्रामिनों का हमला किया गया है इस हमले में महिला सिपाही समेट कई पुलीस जवान घायल हो गया है बताया जाता है कि बिना हैलमेट के पाइक चलाने वाले सक्स को जब पुलीस ने रोका तो वो पुलीस से ही उलज गई फिर बात बढ़ने लगी और युबक का सपोर्ट करने के लिए गाउवाले इखटा हो गए और पुलीस को पीड डाला जिसमें आदा दर्जन पुलीस घायल इस वारदात के बाद कई ठानों की पुलीस के अलावा एस्पी नवीन चंदरजा भी मौके पर पहुँचे और 20 से अधिक लोगों को हिरासत में लिया गया है इसी दोरान एक बाइक सबास को जब हमारे पुलीस राडिकारी और चर्मियों के दोरा समझाया जा रहा है इस लोगों के दोरा हमारे पुलीस पार्टीरे उसे पत्थर और लाख्यों से अमला कर दिया गया है और उसमें इस मामले में सब्सक्राइक अर अन्या पतादीकारी आने से तुरंट वहां पहुचे और उसके बाद गिरफ्तारी की भी कारवाई की गई है, मैं भी अभी घटनास्तर से ही आ रहा हूँ और काफ़ी संख्या में लोगों को भी सेदिक की संख्या में लोगों को लिटे की राधुत में ही आ रहा हूँ